हालो गाइस वेलकम बैक टो मैं चैनल सो आज हम फायर बोर्ड की तरफ से आई हुई नई वाच जो की फायर बोर्ड टॉक है उसके बारे में बात करेंगे यह फायर बोर्ड की तरफ से फर्स्ट वाच है जो ब्लूटूथ कॉलिंग में आती है सो आज हम इस वीडियो में इस वाच का डीटिल स्पेक्स लांच डेट और प्राइजिंग के बारे में बात करते हैं सो बिना टाइम गवाए इस वीडियो को शुरू करते है बारे में आती है बारे में आती है झाल झाल हम शुरू करते हैं डिस्पले और बिल्ड कॉलिटी की तरफ से डिस्पले में देखा जाए आपको यह राउंड डिस्पले 1.3 टू 1.4 इंच का डिस्पले मिलेगा और बिल्ड कॉलिटी के में बात करू तो आपको यहां पे एक मेटलिक बिल्ड मिलेगा तो दिखने में बिसिकली आपको तीन कलर में मिलेंगी ब्लैक ग्रे और क्रीन सो ग्रीन कलर यह नया इंप्लिमेंटेशन है फायर पोल्ट की तरफ से ब्ल्यूटूथ कॉलिंग जो की एक हाइलेटेड फीचर है इस वाच का उसके बारे में बात करते हैं कॉलिंग में बेसिकली आपको यहां पे तीन फीचर मिलेंगे तो पहला है डाइलर पैड नेक्स्ट है कॉंटेक्स थर्ड है रिसेंट कॉंटेक्स डीटेल्स अगर हम सेंसर की बात करें इस वाच में हमें SPO2 ट्रेकिंग यहां पे उन्होंने ब्लड प्रेशर सेंसर भी दिया है अगर मैं UI की बात करूँ यह मेन्यू स्टाइल एपल वाच के मेन्यू स्टाइल की तरह ही है अब हम SPORTS MODE की तरफ चलते हैं यहां पे अगर आप देखो कि यहां पे आपको dedicated 8 SPORTS MODE मिलते हैं स्टाइटिंग फ्रॉम वाकिंग, रनिंग, साइक्लिंग, स्किपिंग, फुटबॉल, बास्केटबॉल, पैटमेंटन और स्विमिंग जो fitness freak है उन लोगों के लिए यह बहुत ही बड़ा प्लस पॉइंट है अगर additional feature की बात करूँ, यहां पे आपको music और camera control भी मिल जाता है जिससे आप आपके smart watch से ही camera और music जो आपके smartphone पे चल रहा है उसे control कर सकते है अब चलते हैं battery life की तरफ, तो यहां पे company claim कर रही है अगर आप normal use करेंगे तो आपको 10 दिन का battery मिलेगा और अगर Bluetooth calling यूज़ कर रहोगे तो आपका battery life up to 5 days होगा और standby 130 days का उन्होंने दिया हुआ है और यह basically आपके usage पे depend होता है और देखते हैं यह watch कैसा इस पे perform करता है अगर notification के बात करते हैं यहाँ पे आपको कोई restriction नहीं है आप सब apps जो आपके smartphone पे है वो आप notification smart watch पे देख सकते हों अगर मैं watch faces की बात करूँ यहाँ पे आपको 100 plus watch faces लेंगे और customizable watch faces का भी आपको option यहाँ पे मिलता है अगर water resistance की बात करें यहाँ पे आपको ip67 water resistance मिलता है और यह ip68 नहीं है इसलिए आप इसे swimming के time use नहीं कर सकते हो यह basically splash और sweat proof है है कि सो यह सब थे fireball talk के main features अब हम प्राइजिंग की बात करें तो यह watch आपको almost 5000 के range में मिलेगी और यह watch सिर्फ और सिर्फ क्लिप काट पे लॉंच होने वाली है अगर मैं अपना personal verdict बट्पा हूँ तो यह watch की specification completely fireball 360 से मिलती है अगर आपका Bluetooth calling ही priority है यह watch के लिए wait कर सकते हो नहीं तो आप directly fireball की 360 watch है उसे ले सकते हो इससे कम प्राइज में आपको मिलेगा that is 3500 rupees so that's all for today's video अगर आपको मेरा content और यह वीडियो अच्छा लगे प्लीज लाइक और subscribe कर देना और हम मिलते हैं अगले वीडियो में thank you